नमस्कार साथियों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम कुछ प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करेंगे, जिसमें सबसे प्रमुख मुद्दा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में उत्तर कुंजी मामला है, जिसकी सुनवाई 9 नवंबर को माननीय सुप्रीम कोर्ट में हुई थी, जिसका ऑर्डर 12 नवंबर आज जारी हो गया है। क्या आया है इस ऑर्डर में, वैसे तो आप सभी को पता चल गया होगा, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिससे कुछ लोगों को फ़ायदा होगा, कुछ लोगों को नुकसान होना है। ठीक है, नुकसान इन सेंस मीन्स उनको अभी और समय लगेगा अपनी नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त करने में। ठीक है, तो ये वीडियो बहुत ही जानकारी भरा है। सबसे पहले मैं सभी साथियों से निवेदन करूंगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर करें, जिससे ये महत्वपूर्ण जानकारी अपने साथियों तक पहुंच सके, उन मित्रों तक पहुंच सके जिनको डाउट है कि जिनका एक नंबर बड़ा है क्या उनको नियुक्ति मिलेगी, किन किन का एक नंबर बड़ा है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। इस वीडियो को अंत तक देखें और अधिक से अधिक ग्रुपों में अधिक से अधिक मित्रों के साथ इसको शेयर करें, जिससे कि आप सभी के जितने भी डाउट हैं सबको क्लियर किया जा सके। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में उत्तर कुंजी मामला था उसका क्या ऑर्डर है। तो यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है जो आज 12 नवंबर को जारी किया गया। इसमें जो पिटिशनर्स थे वो था स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश और रेस्पोंडेंट थे अभिषेक श्रीवास्तव, और बहुत सारी इसमें आई ए के माध्यम से एप्लीकेंट जुड़े हुए थे। ठीक है, सर्वप्रथम मैं आपको ये बताना चाहता हूँ ये मामला क्या है। उत्तर कुंजी मामला सिंगल बेंच में था, उसके बाद डबल बेंच में आया, और डबल बेंच में जो 25 अगस्त 2021 को जो डबल बेंच ने ऑर्डर किया वो परिभाषा वाले क्वेश्चन पे एक नंबर कॉमन देने के लिए कहा, वो भी सिर्फ पिटिशनर्स के लिए। ठीक है, तो 25/8/2021 एक ऐसी डेट है जिसको डबल बेंच ने, यूपी की डबल बेंच ने ऑर्डर दिया कि एक नंबर जितने भी पिटिशनर्स हैं उनको दिया जाए। सरकार इसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट गई, सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दारी दायर की गई और इसका निर्णय 9 नवंबर को हुआ, जिसमें सरकार की सारी एसएलपीओ को खारिज किया गया। और भी कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनको आज के ऑर्डर में मेंशन किया गया है। ठीक है, तो ये तो था आ, सरकार की तरफ से एसएलपी वाली डिटेल, जिसमें कई सारी आप देख पा रहे होंगे यहाँ बहुत सारी आईए के माध्यम से कैंडिडेट जुड़े हुए थे। और यहाँ पे लास्ट में आप देख पा रहे हैं नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस this matter will called on for hearing today, मतलब नौ ग्यारह को ये सारे मैटर सुने गए हैं। ठीक है, फिर अगले पेज पे ये पार्टीज़ थी, ये पार्टीज़ की तरफ से जितने भी एडवोकेट पैनल शामिल था उन सब एडवोकेट्स के नाम हैं। पेज नंबर दो, पेज नंबर तीन और लास्ट में पेज नंबर चार। ये doctor mister Sanjay Kumar Dubey A O R O हैं, ये भी पार्टीज़ के पिटिशनर्स थे। इसके नीचे देखते हैं, upon hearing the counsel the court made the following order. जो ऑर्डर है वो नीचे लिखा हुआ है, द स्पेशल लीव पिटिशंस मतलब S L P are dismissed. जितनी भी एस एल पी सरकार ने डाली थी उनको सबको डिसमिस कर दिया गया। और एक लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लिखी हुई है, पेंडिंग एप्लीकेशंस स्टैंड क्लोज्ड। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे दो लाइनें लिखी हुई हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला लिखा हुआ है the special leave petitions are dismiss, मतलब सरकार की special leave petition S L P थी उसको डिसमिस किया गया। साथ में दूसरी लाइन लिखी हुई है pending applications stand close, means जो पेंडिंग एप्लीकेशन किसके बारे में बात करेगी, वो एप्लीकेशन जो एक्चुअली ये मुद्दा क्या है इसको बहुत ही पहले आराम से इसको विस्तृत रूप से समझेंगे कि आखिर ये दो लाइनों का क्या मतलब है। ठीक है, तो ये आगे वाली जानकारी जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है सभी के लिए, इसलिए सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को पूरा देखें जिससे आपके जो भी डाउट हैं सबको क्लियर हो सके। ठीक है, तो सबसे पहले डबल बेंच ने ऑर्डर किया हमारा 25 अगस्त 2021 को। ठीक है, यहाँ तक जितने भी पिटिशनर्स थे उनके सबका जो भी सारे पिटिशनर नहीं, जो पिटिशनर एक नंबर पाके मेरिट लिस्ट में आ रहे थे उनको डबल बेंच ने ऑर्डर दिया कि उनको नियुक्ति दी जाए। अब उसके बाद सरकार अपनी एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करती है और कहती है कि हम इसके अगेंस्ट में ये एसएलपी फाइल कर रहे हैं कि हम एक नंबर इसमें नहीं देंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने किसको बेस माना? सुप्रीम कोर्ट ने जो डबल बेंच का ऑर्डर था पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस वाला, उसको बेस बनाया है।
तो पहली चीज़ जो इसमें लिखी है, the special leave petitions are dismiss, mean जो सरकार की एसएलपी थी उसको डिसमिस किया जाता है। दूसरा है pending application stand close. Pending application वो जो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में किसी न किसी आईए के माध्यम से जुड़े हुए थे, ठीक है। तो इसका मतलब साफ है कि जो डबल बेंच का ऑर्डर है उसी को सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया है। तो डबल बेंच का ऑर्डर कौन सा था? जो 25 अगस्त 2021 वाला जो ऑर्डर है कि 25 अगस्त 2021 तक जितने भी पिटिशनर्स डबल बेंच में थे और जिनका एक नंबर बढ़ने से वो मेरिट में आ रहे हैं, उनको नियुक्ति दी जाए। तो कुल मिला के बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की एसएलपी को खारिज कर दिया है और बहुत सारी एप्लीकेशन डिसमिस करी हैं जो सीधे ही डबल बेंच में जुड़ी हैं या किसी न किसी आईए के माध्यम से टैग हैं, ठीक है। तो इसका निष्कर्ष हम अगर ये निकालें कि सिर्फ उन्हीं छात्रों का एक नंबर बढ़ेगा जो डबल बेंच में 25 आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले थे और स्पेशली उनका जो एक नंबर पाके मेरिट में आ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जितने भी पिटिशनर्स डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में ऐड थे किसी न किसी माध्यम से, किसी न किसी याचिका से, वो सारी एप्लीकेशंस, सारी पिटिशंस को खारिज कर दिया गया है। तो कुल निष्कर्ष निकल के जा रहा है जो डबल बेंच का ऑर्डर था 25 आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले पिटिशनर्स का सिर्फ वही अलाउ किया गया। इसके अलावा सारे पिटिशनर्स खारिज कर दी गई, सरकार की एसएलपी भी खारिज कर दी गई है, ठीक है। मेरे हिसाब से अब ऑर्डर में किसी को डाउट नहीं रहेगा कि जो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जुड़े थे उनका भी बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। तो मेरे हिसाब से ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। सिर्फ डबल बेंच का सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर को अलाउ किया है और डबल बेंच का ऑर्डर है कि 25 आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले जितने भी पिटिशनर्स थे जो एक नंबर बढ़ने पर मेरिट में आ रहे हैं उनको नियुक्ति दी जाए। यही सुप्रीम कोर्ट ने भी अलाउ किया है। बाकी सरकार की जितनी पिटिशंस थी उसको खारिज कर दिया गया, ठीक है। अब बात करते हैं अपने प्रमुख मुद्दे पर जिसमें बहुत ही सा, बहुत से साथियों को डाउट है। अब डाउट क्या है कि किसका एक नंबर बढ़ेगा, कितनी मेरिट पे किसको नियुक्ति मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑर्डर देख पा रहे हैं, ये सरकार का जियो है जिसमें लिखा हुआ उक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि याचीगण जिनके द्वारा उनहत्तर या सहायक अध्यापक भर्ती हेतु एनओसी का मामला था, ये एनओसी प्रदान किए जाने का अनुरोध किया जाता है कि उन्हें अनारक्षित वर्ग के 69.07, अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु 65.53, अनुसूचित जाति हेतु 59.55।
गुणवत्ता अंक के अनहित अभ्यर्थियों को तत्काल नियमानुसार एनओसी निर्गत करना सुनिश्चित करें। ठीक है, तो ये क्या मामला है, ये कौन सा जीओ है, इसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। एक पिटीशंस थी नौ सौ अट्ठासी डिवाइड बाई दो हज़ार इक्कीस। ये पिटीशंस थी Rohit Kumar versus state of UP. ठीक है, Rohit Kumar versus state of UP. तो इसमें एनओसी की बात की गई थी। एनओसी मीन्स जो इससे पहले भर्तियों में थे उनको एनओसी देकर उनहत्तर या शिक्षक भर्ती में शामिल किया जाना है। तो इस पर हाई कोर्ट का ऑर्डर था। केस नंबर है नौ सौ अट्ठासी डिवाइड बाई दो हज़ार इक्कीस, Rohit Kumar versus state of UP. ठीक है, ये उसी का इसमें मेंशन किया गया है। तो इसमें क्या कहा गया है, इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है, कैटेगरी लिखी हुई है सबकी कि किसकी क्या-क्या कैटेगरी है। तो इसमें इस ऑर्डर में या इस जियो में यूआर की जो कट ऑफ है, यूआर की जो कट ऑफ सरकार ने इस जियो में मेंशन करी है वो करी है यूआर की sixty nine point zero seven, OBC की है sixty five point five three और एससी की है fifty nine point five five. तो सरकार ने कहा है कि इतने कैटेगरी के अंदर जितने भी एनओसी वाले कैंडिडेट हैं उनको तुरंत तत्काल से एनओसी दी जाए। इसका मतलब साफ है कि इतने कट ऑफ के अंदर जितने भी एनओसी वाले कैंडिडेट थे उनको नियुक्ति मिली है। ठीक है, अब क्या एक नंबर बढ़ने पे इतनी कट ऑफ वाले विभिन्न कैटेगरी के अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिलेगी, या थर्ड काउंसलिंग में जो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे थर्ड काउंसलिंग थर्ड काउंसलिंग में जो कट ऑफ थी वो थी यू यू आर की sixty six point four eight three, O B C की थी sixty six point four eight nine और एस सी की है साठ पॉइंट जीरो चार। ठीक है, तो अब ये दो विभिन्न विभिन्न मुद्दे आके इसमें फंसते दिख रहे हैं। ठीक है, एक जियो सरकार ने खुद जारी किया है जिसमें यूआर की कट ऑफ sixty nine point zero seven बताई गई है और थर्ड काउंसलिंग के बाद जो कट ऑफ थी यूआर की सिक्सटी सिक्स है।
ठीक है, तो अब ये बीच में ये तीन गुणांक का जो डिफरेंस है, ये क्या मैटर है, ये क्या मुद्दा है, और सेम चीज़ ओबीसी की 65 बताई गई है ऑर्डर में, और थर्ड काउंसलिंग के बाद 66 थी। ठीक है, तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि क्या ये मैटर है। ठीक है, तो सबसे पहले समझेंगे कि जब थर्ड काउंसलिंग हुई थी तो थर्ड काउंसलिंग के समय यूआर की जो अंतिम गुणांक था वो था 66.483। इसका मतलब इतने गुणांक से ऊपर सारे जनरल कैंडिडेट थे, यानी जनरल का मतलब यूआर का मतलब अनरिजर्व कैटेगरी। ठीक है, और ओबीसी का जो गुणांक था वो था 66.489, लगभग लगभग बराबर था। ठीक है, अब हुआ क्या, जब थर्ड काउंसलिंग से पहले भी जब फर्स्ट लिस्ट आई थी उसके बाद से एक मामला चल रहा है तेरह एक सौ छप्पन मैन बनाम Mainpal versus state of UP. इसमें ये कहा गया है कि ओबीसी का और एससी का जो आरक्षण की नियत सीटें हैं वो उतनी ना दे के कम सीटें दी गई हैं। बहुत सारे साथियों ने आंदोलन किया, बहुत सारे साथियों ने अधिकारियों से, मंत्रियों से संपर्क कर जनवरी 2022 में उनकी मेहनत रंग लाई और एक अड़सठ सौ सूची की लिस्ट जारी करी। और सरकार ने यह माना कि अड़सठ सौ O B C S C साथियों का हनन हुआ है, जिससे कि अड़सठ सौ O B C S C साथी और एक्स्ट्रा होने चाहिए, जो वास्तविक में होने चाहिए लेकिन किसी कारणवश नहीं थे। वो क्या कारण था? वो कारण ये था कि अड़सठ सौ साथी ओबीसी के और एससी के मेरिट में थे, लेकिन उनको नहीं लिया गया क्योंकि कुछ सॉफ्टवेयर के फॉल्ट की वजह से उनके नाम रह गए। अब वो रह कैसे गए? अड़सठ सौ साथियों को लेने के बाद जो सरकार की ओबीसी की कट ऑफ है वो 65.53 बनेगी। सबसे पहले ये बात समझ लीजिएगा, जब अड़सठ सौ हो जाएगी उसके बाद की जो कट ऑफ है 65.53 ओबीसी की, ठीक है। लेकिन जब अड़सठ सौ साथी और हैं, इसका मतलब अड़सठ सौ अनरिजर्व पहले से काम कर रहे हैं, किन की जगह पे? जो ओबीसी के साथी हैं। इसका मतलब अभी इस भर्ती में जो गुणांक है 66.48 जो जनरल का है, मतलब अनरिजर्व का, ठीक है। तो और सरकार ने दूसरा जो मैटर बनाया है वो क्या चीज़ है, एक यूआर की कट ऑफ है 66.483 और ऑर्डर में कौन सी कट ऑफ बता रहे हैं, 69.07। ये कट ऑफ वो है जब अड़सठ सौ साथी जो अतिरिक्त अनरिजर्व में सामान्य के लगे हुए हैं उनको हटाने के बाद, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ 69.67 ये कट ऑफ वो है जब अड़सठ सौ अनरिजर्व इनवैलिड कैंडिडेट हटेंगे तब। अब क्या बात है, अब बात यह है जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि डबल बेंच के ऑर्डर को फॉलो करते हुए एक नंबर उन छात्रों को दिया जाए जो इस गुणांक में आ रहे हैं, ठीक है। तो अब दो, दो मुद्दे क्या, बहुत सारे मुद्दे ऐसे हैं जो इसमें फंसते हुए दिख रहे हैं। यूआर, सबसे पहले बात करते हैं यूआर की। यूआर, यूआर के दो गुणांक, सबसे पहला गुणांक sixty nine, sixty six point four eight three जो थर्ड काउंसलिंग के बाद है, और जो सरकार ने घोषित किया है वो 69.07 है। इसके बाद सरकार ने अपनी गलती मानी कि जनरल का वास्तविक गुणांक 69.07 होना चाहिए था, लेकिन कुछ अतिरिक्त अनरिजर्व कैंडिडेटों को रख के गलती से उसका गुणांक छियासठ पॉइंट अड़तालीस हो गया। <coughs> सॉरी। अब जनरल के सामान्य के वह छात्र जो एक नंबर पाके इन गुणांकों के बीच में आ रहे हैं, ठीक है, अब उनमें से दो मुद्दे, दो हिस्से हो गए। दो हिस्से क्या, एक वो अभ्यर्थी जो एक नंबर पाके 69.07 से के गुणांक में आ रहे हैं, उनका नियुक्ति 100% तय है, उनको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। फिर से एक बार सुन लीजिए, जो जनरल के साथ छात्र एक नंबर पाके 69.07 से ऊपर हैं, उनका गुणांक 69.07 से ज़्यादा बन रहा है सामान्य के छात्र, वो 100% उनको नियुक्ति मिलेगी, उसमें कोई भी डाउट नहीं है, ठीक है।
और दूसरा हिस्सा सामान्य का, जो एक नंबर पाके छियासठ पॉइंट अड़तालीस गुणांक से ऊपर हैं और sixty nine point zero seven के बीच में हैं, उन पे एक डाउट ये है कि अगर जो मामला तेरह एक सौ छप्पन महेंद्र पाल बनाम स्टेट ऑफ यूपी चल रहा है, उसमें कहीं ये ऑर्डर आता है कि जो एक्स्ट्रा अनरिजर्व कैंडिडेटों में सामान्य के छात्र लगे हुए हैं उनको हटाया जाए और उनकी ही जगह पे रिजर्व कैटेगरी के छात्र जो अड़सठ सौ की लिस्ट है वो रखी जाए, तब तो यूआर की कट ऑफ होगी 69.07 और जो एक नंबर ला के सामान्य के छात्र 69.07 से ऊपर हैं उनकी नियुक्ति तय है। ठीक है, अगर ये ऑर्डर आता है कि जो इनवैलिड तरीके से या गलती की वजह से सामान्य के छात्र एक्स्ट्रा हैं उनको हटा दिया जाए और उनकी ही जगह पे रिजर्व कैटेगरी के रखे जाए तब, ठीक है, जो कि बहुत मुश्किल है क्योंकि जो लग गए हैं छात्र उनको हटाना तो इतना संभव नहीं है। तो वह छात्र जिनका एक नंबर ला के 69.07 से ऊपर आ रहा है वो तो निश्चिंत होकर अपना कागज़ और अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखें, सरकार उनकी प्रक्रिया बहुत ही जल्द पूरी करने वाली है। दूसरे वह छात्र जिनका छियासठ पॉइंट अड़तालीस गुणांक से ऊपर आ रहा है और 69 से नीचे आ रहा है, उन छात्रों को अभी समय लगेगा और वह समय तब तक लगेगा जब तक ये उनहत्तर हज़ार में आरक्षण संबंधी जो घोटाला में तेरह एक सौ छप्पन मैटर जो चल रहा है इसका निस्तारण नहीं होता। ठीक है, उम्मीद आप लोगों को भी है कि जितने एक नंबर पाके जिनका गुणांक छियासठ पॉइंट अड़तालीस से उनहत्तर पॉइंट जीरो सात है उनके बीच जितने भी छात्र आ रहे हैं उन सभी का भी नियुक्ति होगी। ठीक है, अब दूसरा कैटेगरी हिस्सा जो है वो है ओबीसी का। ऐसे ही जैसे जनरल में बटा हुआ है ऐसे ही ओबीसी में भी दो हिस्से हो गए। ओबीसी के दो हिस्से कौन से? थर्ड काउंसलिंग के बाद जो कट ऑफ थी 66.489 और सरकार ने जो अब कट ऑफ मानी है वो है 65.53। 65.53 वह कट ऑफ है जब आरक्षण पूरा करने पर और अड़सठ सौ सीटें देने पर ये गुणांक 65.53 बनता है। थर्ड काउंसलिंग के बाद जो बन रहा था 66.489। ठीक है, अब ओबीसी के वह छात्र जो ओबीसी के वह छात्र जो एक नंबर पाके छियासठ पॉइंट अड़तालीस से उनका गुणांक ज़्यादा बन रहा है, फिर से एक बार नोट कर लीजिए, वह ओबीसी के छात्र जो एक नंबर पाके छियासठ पॉइंट अड़तालीस से उनका गुणांक ज़्यादा बन रहा है, ठीक है, और अनरिजर्व की जो कट ऑफ है, अनरिजर्व की कट ऑफ से कम बन रहा है, उनका नियुक्ति परसेंट सही है, उनकी नियुक्ति हंड्रेड परसेंट होनी है, उनको कोई भी नहीं रोक सकता। अब दूसरा हिस्सा, दूसरा हिस्सा वह है जो एक नंबर पाके ओबीसी के छात्र जिनका गुणांक इन दोनों गुणांकों के बीच में आ रहा है, 65.53 से लेके छियासठ पॉइंट अड़तालीस तक, इनको नियुक्ति तब मिलेगी जब तेरह एक सौ छप्पन का मामला जो है वो निस्तारित होगा। ठीक है, क्योंकि सरकार ने अपनी जो कट ऑफ है तेरह एक सौ छप्पन में, वो थर्ड काउंसलिंग वाली ही कट ऑफ को उन्हें माना है और उसी के आधार पे वो मामला अभी तक चल रहा है। तो कुल मिला के निष्कर्ष ये निकल रहा है कि जो प्रमुख बातें थी जो मैंने आपको बता दी हैं उनको समराइज कर रहे हैं क्योंकि वीडियो कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया। पहला बात, सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की जो एसएलपी है आंसर की वाली वो खारिज कर दी और जो डबल बेंच में सरकार के अगेंस्ट में जो ऑर्डर दिया था 25 अगस्त 2021 को कि 25 आठ 2021 से पहले जितने भी पिटिशनर्स शामिल थे अभिषेक श्रीवास्तव वाली याचिका के साथ, उनमें से जिनका एक नंबर बढ़ने पर मेरिट में आ रहा है उनको नियुक्ति दी जाए। यह डबल बेंच का ऑर्डर था और इसी को सुप्रीम कोर्ट ने भी अलाउ कर दिया है। ठीक है, तो सबसे पहले उन सभी छात्रों को बहुत बहुत बधाई जिनको एक नंबर प्राप्त हुआ है और उनका गुणांक थर्ड काउंसलिंग की मेरिट में आ रहा है। ठीक है, तो उनके लिए बहुत बहुत बधाई, उनकी नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त है एकदम। अब वह छात्र जो एक नंबर पाके जनरल के हैं और ओबीसी के, जिनका गुणांक सरकार की थर्ड काउंसलिंग के बाद में आ रहा है, उनको थोड़ी दिक्कत का सामना कर सक करना पड़ेगा, क्योंकि एक मामला तेरह एक सौ छप्पन महंतपाल बनाम उत्तर प्रदेश चल रहा है। उसका निस्तारण होने के बाद जो जनरल के छात्र हैं जिनका गुणांक छियासठ दशमलव फोर एट के ऊपर है और 69.07 के बीच में है, उनका आ, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे यू यू आर का, यू आर के वह छात्र जिनका गुणांक 66.483 से 69.05 के बीच में है, उनका मामला अभी निस्तारित नहीं होगा, उनको नियुक्ति अभी नहीं मिल पाएगी क्योंकि ये मामला अभी कोर्ट में पेंडिंग है। साथ में ओबीसी के वह छात्र जिनका गुणांक 66.489 से 65.53 के बीच में है, उनको भी अभी इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि वह वह भी मामला अभी अदालत में पेंडिंग है। ठीक है, और साथ में हमारे एससी भाइयों का भी है, वो भी मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ कि क्या है। यूआर के वह छात्र जो 66.483 से 69.07 के बीच में है, उनको अभी तेरह एक सौ छप्पन मामले के अनुसार नियुक्ति मिलेगी। ओबीसी के छात्र जिनका गुणांक 66.489 से 65.53 के बीच में, इनको भी अभी इंतजार करना पड़ेगा। एससी के वह छात्र जिनका गुणांक 66.04 से 59.55 के बीच में है, इनको भी अभी इंतजार करना पड़ेगा। ये वह गुणांक हैं जो सरकार के थर्ड काउंसलिंग के बाद और अड़सठ सौ सूची के बाद बन रहे हैं। ठीक है, तो अभी इन छात्रों को इंतजार करना पड़ेगा। बाकी जितने भी छात्र हैं जिनका गुणांक इनसे लास्ट कट ऑफ से ऊपर जा रहा है या थर्ड काउंसलिंग वाले मेरिट से ऊपर जा रहा है, उन सभी को नियुक्ति बहुत जल्द मिलेगी। और जो ये छात्र हैं जनरल के हैं, चाहे ओबीसी के हैं, चाहे हमारे एससी भाई हैं, इन सभी को भी इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि इनका मामला तेरह एक सौ छप्पन मामले के अधीन रहेगा। तेरह एक सौ छप्पन मामले में जो भी डिसीजन आता है उसके अंतर्गत ही उन लोगों को नियुक्ति मिल पाएगी कि अंतिम कट ऑफ जो है वो कितनी है। ठीक है, मेरे हिसाब से आप लोगों को ये चीज़ बहुत ही क्लियर हो गई होगी कि आखिर ये मामला कैसे निस्तारण हो सकता है। जो लोग कहते हैं कि ओबीसी की कट ऑफ 65.53 है, इसके ऊपर जिसका भी एक नंबर बढ़ने पे आ रहा है उसको नियुक्ति मिल जाएगी, तो वो एकदम अभी डाउटफुल है कि हाँ ऐसा हो सकता है। हाँ, जिन छात्रों का गुणांक ओबीसी में 66.489 से ऊपर है उनको डेफिनेटली 100 क्या 1000% नियुक्ति मिलनी तय है। और जिनका इन दोनों के बीच में आ रहा है तो वो अभी डाउटफुल है, क्योंकि मामला अभी विचाराधीन है, हाई कोर्ट लकी लखनऊ बेंच में चल रहा है, तो उसमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है। ऐसे ही हमारे सामान्य वर्ग के छात्रों के साथ, सामान्य उनके भाइयों के साथ है, जिनका गुणांक एक नंबर बढ़ने पे 69.07 से ऊपर है, वो डेफिनेटली अपने कागज़, अपने डॉक्यूमेंट तैयार कर लें, उनको नियुक्ति मिलने जा रही है, उनको कोई नियुक्ति से नहीं रोक सकता। और वह छात्र सामान्य वर्ग के जिनका गुणांक 69.07 से 66.483 के बीच में है, तो उन लोगों का भी मामला भी विचाराधीन रहेगा, उन लोगों को नियुक्ति अभी नहीं मिल पाएगी। और जहाँ तक जहाँ तक मेरा मानना है कि अभी किसी छात्र को किसी भी उत्तर कुंजी मामले में जो मेरिट में आ रहे हैं उन छात्रों को किसी को भी अभी नियुक्ति नहीं मिलेगी जब तक तेरह एक सौ छप्पन का जो मामला चल रहा है माननीय हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में, और उसकी सुनवाई 14 नवंबर को लगी हुई है और 14 नवंबर को कोर्ट नंबर 28 में शाम को 4 बजे से उसकी सुनवाई होगी। और जहाँ तक मेरे हिसाब से उम्मीद है कि ज़्यादा मैटर उसमें सुनने को है नहीं, अधिकतर सुना जा चुका है, अधिकतर कैटेगराइज किया जा चुका है। बस थोड़ा अंतर ये है कि मामले की अगर लगातार सुनवाई होकर तेरह सौ छप्पन मामले का भी निस्तारण किया जा सके तो बहुत सारे साथियों को या हम कहें बहुत सारे साथियों के परिवार में खुशियों की लहर आएगी। तो अंततः वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, मेरे हिसाब से आप सभी को ये जानकारी प्राप्त हो चुकी है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। जो भी आप लोगों को गुणांक पे गुमराह कर रहे हैं, आप लोग सभी गुमराह होने से बचें। इस वीडियो को अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर करें, जिससे कि ये जो जानकारी है, जो गुणांक गुणांक लोग खेलते हैं, वो सारी चीज़ें आप सभी को क्लियर हो जाएंगी।
ठीक है, जो कहता है कि इतने गुणांक पे हो जाएगा, कोई कहता है ओबीसी के पैंसठ गुणांक वाले का भी एक नंबर बढ़ने पे हो जाएगा, तो वो मैंने आपको सभी को वीडियो में बता दिया है। इस वीडियो को दोबारा सुनें, अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर करें ताकि ये जानकारी आपके मित्रों तक, आपके साथियों तक, आपके परिवार तक, जो भी इस भर्ती से संबंधित है सभी तक पहुंच सके। अंत में मैं यहीं विराम दूंगा। इससे संबंधित कोई भी अन्य जानकारी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरी आने वाली जो वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक आसानी तक पहुंच सके। मेरी जिस जो भी वीडियो हैं सब मेरे व्हाट्सअप या फिर मैं कहूँ यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट में ऐड हैं, और उनमें से किसी भी वीडियो में आप जाके देख लीजिए, कोई भी फॉल्टेड या फिर कोई भी बिना तथ्य की चीज़ें नहीं हैं उसमें, सारी तथ्य की हैं, सारे फैक्चुअल चीज़ें हैं। आज भी मैंने आपको सारी फैक्चुअल चीज़ें ही बताई हैं। जो लोग गुमराह करते हैं उन गुमराह होने से बचें कि इतने गुणांक का हो जाएगा, उत्तर कुंजी में इतने गुणांक का हो जाएगा, वो मैं सारा कुछ आपको इसमें क्लियर कर दिया है। मेरे हिसाब से सभी लोगों को ये बात क्लियर हो गई होगी और किसी को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही जल्द तेरह एक सौ छप्पन मामले का भी निस्तारण होने जा रहा है और उम्मीद है नवंबर मंथ में ही ये मामला जो है तेरह एक सौ छप्पन निस्तारण होगा। और नव वर्ष सभी के लिए, जितने भी साथी हैं, जितने भी आरक्षण पीड़ित हैं, जितने भी सामान्य वर्ग के साथी हैं, सभी को नव वर्ष पे बहुत सारी खुशियाँ मिलने जा रही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.